Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. इस वीडियो में हम राजस्थान की प्रमुख सिंचाई परियोजनाएं, इससे संबंधित क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन है, राजस्थान की नवीनतम जल नीति किस वर्ष अपनाई गई थी? ऑप्शन है 2012, 2014, 2015 और 2010। तो करेक्ट आंसर होगा इसका 2010। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजस्थान की नवीनतम जल नीति 2010 में 17 फरवरी को 17 फरवरी को अपनाई गई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान के 13 नदी बेसिनों में कुल सतही जल की संभाव्यता कितनी है? तो करेक्ट आंसर है इसका थर्ड ऑप्शन। राजस्थान के जो 13 नदी बेसिन हैं उनमें कुल सतही जल की संभाव्यता है 15.86 मिलियन एकड़, 15.86 MAF। ठीक है, ये राष्ट्रीय क्षमता का कितना प्रतिशत है? 1.16 प्रतिशत है राष्ट्रीय क्षमता का। राष्ट्र की क्षमता का 1.16 प्रतिशत है ये। राज्य में लगभग दो लाख दो करोड़ तेईस लाख पच्चीस हजार इक्यावन हेक्टेयर क्षेत्र खेती युक्त है। दो करोड़ तेईस लाख पच्चीस हजार इक्यावन हेक्टेयर क्षेत्र राज्य में खेती युक्त है। अगला क्वेश्चन है, भारत के कुल सतही जल संसाधनों में राजस्थान का कितना प्रतिशत भाग है? तो मैंने अभी बताया था, राजस्थान का जो सतही जल संसाधन है वो देश के जल संसाधन का 1.16% है और 15.86 MAF है। ठीक है, मिलियन एकड़ फुट। राजस्थान में सर्वाधिक सिंचाई किससे की जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, पुलिस कांस्टेबल में, कॉलेज व्याख्याता में, जेईएन डिप्लोमा में काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन कि राजस्थान में जो सर्वाधिक सिंचाई की जाती है वो कुएं एवं नलकूपों के द्वारा की जाती है। कुओं एवं नलकूपों नलकूपों के द्वारा जो सर्वाधिक सिंचाई है वो जयपुर जिले में की जाती है, जयपुर जिले में, और लगभग अड़सठ पॉइंट सेवन टू परसेंट भाग कुएं एवं नलकूपों के द्वारा सिंचाई की जाती है। लगभग तीस प्रतिशत भाग नहरों के द्वारा, तीस प्रतिशत भाग नहरों के द्वारा और तालाबों के द्वारा एक प्रतिशत भाग में सिंचाई की जाती है। क्वेश्चन ये भी आता है कि कुओं एवं नलकूपों के द्वारा जयपुर में सर्वाधिक सिंचाई होती है, ऐसे ही तालाबों के द्वारा जो सर्वाधिक सिंचाई होती है वो भीलवाड़ा में होती है। तालाबों के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई भीलवाड़ा में होती है और नहरों के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई पूछी जाए तो गंगानगर में होती है। नहरों के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई गंगानगर में होती है। तो तीनों आपको याद रखने हैं, कुएं एवं नलकूपों के द्वारा जयपुर में, नहरों के द्वारा गंगानगर में, तालाबों के द्वारा भीलवाड़ा में। कुएं एवं नलकूप 68.72%, तालाबों के द्वारा 1% और नहरों के द्वारा 30% भाग पर सिंचाई होती है।
अगला क्वेश्चन है, कुएँ एवं नलकूपों से सिंचाई करने की दृष्टि से सबसे प्रमुख जिला कौन सा है? तो करेक्ट आंसर होगा इसका जयपुर में सर्वाधिक सिंचाई होती है कुएँ एवं नलकूपों से। और राजस्थान की बात करें तो राजस्थान का 68.72% भाग कुएँ एवं नलकूपों से सिंचित होता है। राजस्थान में नहरों द्वारा सिंचित क्षेत्र का प्रतिशत कितना है? तो आपको बताया था मैं, नहरों के द्वारा 30% सिंचाई होती है, यानी कि फोर्थ ऑप्शन 29.75% हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राज्य में कुओं द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस क्षेत्र में की जाती है? तो करेक्ट आंसर है इसका पूर्वी क्षेत्र में। और पूर्वी क्षेत्र में भी कौन से क्षेत्र में? जयपुर में सर्वाधिक सिंचाई होती है कुएं एवं नलकूपों से। अगला हमारा क्वेश्चन है, जैसलमेर में पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा विकसित मौलिक पारंपरिक वर्षा जल संचयन पद्धति का क्या नाम है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। पशुधन सहायक परीक्षा में भी पूछा गया है और द्वितीय श्रेणी शिक्षक भर्ती परीक्षा में भी पूछा गया है। तो जैसलमेर में पालीवाल ब्राह्मणों के द्वारा जो वार्षिक वर्षा जल संचयन की जो पद्धति है उसको बोला जाता है खड़ीन, उसको खड़ीन बोला जाता है। यह पालीवाल ब्राह्मणों के द्वारा विकसित की गई है। जैसलमेर के उत्तर में स्थित बड़ी संख्या में पलाया झीलों को खड़ीन कहा जाता है। जो पलाया झीलें हैं, पलाया झील का मतलब होता है जब बरसात के टाइम पर खड्डों में पानी भर जाता है तो उसको पलाया बोला जाता है रेगिस्तानी क्षेत्र में। और इन जो पलाया होता है इनको खड़ीन बोला जाता है। और खड़ीन में जो पानी होता है उससे नमक का उत्पादन भी होता है, नमक का उत्पादन होता है। ठीक है, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा खड़ीन यहाँ पर, जो कि पालीवाल ब्राह्मणों के द्वारा विकसित की गई है। निम्न में से कौन सी परंपरागत जल संरक्षण की विधि नहीं है? नाड़ी, खड़ीन, तालाब, टांका। तो तालाब यहाँ पर परंपरागत जल संरक्षण की विधि नहीं है। नाड़ी, नाड़ी का मतलब एक प्रकार की पोखर से है जो कि गांव में पाई जाती है, जहां पर वर्षा जल संचित होता है। खड़ीन मैंने आपको बता ही दिया था कि ढाल के विपरीत दिशा में मिट्टी का बांध बनाकर पानी का संग्रहण किया जाता है। खड़ीन रेगिस्तानी एरिया में पाई जाती है, रेगिस्तान में इन्हें पलाया, पलाया को भी खड़ीन कहा जाता है। टांका, टांका क्या होता है? इसका निर्माण खेतों में किया जाता है एवं घरों में किया जाता है। खेतों में, घरों में, गड्ढों में जो जल का संचरण किया जाता है उसको टांका कहा जाता है। ठीक है, तो तालाब यहाँ पर परंपरागत जल संरक्षण की विधि नहीं है। अगला क्वेश्चन है, शेखावटी के अंतःप्रवाही क्षेत्र में निर्मित कच्चे जल स्रोत को किस नाम से जाना जाता है? तो करेक्ट आंसर है इसका नाड़ा। जो शेखावटी का अंतःप्रवाही क्षेत्र है उसमें कच्चे जल स्रोत को नाड़ा के नाम से जाना जाता है।
अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजस्थान में जीवन धारा योजना का संबंध किससे है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। राजस्थान में जीवन धारा योजना का संबंध है सिंचाई कुओं का निर्माण करवाना। जीवन धारा योजना गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लघु एवं सीमांत कृषकों को कुएँ का निर्माण करने के लिए शत प्रतिशत अनुदान की योजना है, जो वर्ष 96 और 97 से स्वतंत्र रूप से क्रियान्वित की जा रही है। यह जवाहर रोजगार योजना के रूप में पहले चलाई जा रही थी। तो जीवन धारा योजना सिंचाई में कुओं का निर्माण करवाने से संबंधित है। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है आपको। अगला हमारा क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर का निर्माण कार्य वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन से प्रारंभ हुआ तथा इसका उद्गम कहाँ पर है? तो जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना है वो पहले किस नाम से जानी जाती थी, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहले वो राजस्थान नहर के नाम से जानी जाती थी, ठीक है। और इसका जो निर्माण कार्य था वो शुरू हुआ था 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को। 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को, डेट भी आपको याद रखनी है क्योंकि इंदिरा गांधी नहर से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को इस योजना की शुरुआत हुई थी और दो नवंबर, 2 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी को इसका नाम राजस्थान नहर से बदलकर इंदिरा गांधी नहर कर दिया गया था। अभी जो इंदिरा गांधी नहर है ये शुरू, इसका उद्गम कहाँ से है? इसका उद्गम है हरी के बैराज। हरी के बैराज, हरी के बैराज पर दो नदियों का संगम है। कौन कौन सी नदी है? सतलज एवं ब्यास। सतलज एवं ब्यास, इन दो नदियों का संगम है। जहां पर हरी के बैराज बांध है उससे इस नहर को निकाला गया है। और इसका अंतिम पॉइंट कहाँ पर है? इसका अंतिम पॉइंट है गडरा रोड। गडरा रोड कहाँ पर है? गडरा रोड बाड़मेर में है और जिसको जीरो पॉइंट भी बोला जाता है। जो गडरा रोड है उसको क्या बोला जाता है? उसको जीरो पॉइंट भी बोला जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंदिरा गांधी नहर का अंतिम पॉइंट क्या है, तो गडरा रोड जीरो पॉइंट जिसे बोला जाता है बाड़मेर में स्थित है, ठीक है। सतलज एवं ब्यास नदियों पर हरिके बैराज बांध बनाया गया। हरिके बैराज से यह नहर निकाली गई थी। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? फोर्थ ऑप्शन, सतलज ब्यास नदी पर हरिके बैराज बांध से इंदिरा गांधी नहर को निकाला गया है। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर किस नदी से निकाली गई है? तो ऑप्शन है ब्यास, सतलज, झेलम और रावी। तो करेक्ट आंसर है इसका सतलज। सतलज यहाँ पर मेनली आंसर है। वैसे तो सतलज और ब्यास इन दोनों से निकाली गई है, लेकिन सतलज यहाँ पर मेन आंसर हो जाएगा क्योंकि ये दोनों नदियाँ मिलके एक तरफ से ब्यास आती है, एक तरफ से सतलज आती है, यहाँ पर हरिके बैराज पर ये मिलती हैं और बाद में इस नदी को सतलज ही बोला जाता है, इसलिए सतलज यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजस्थान नहर किस नदी का पानी लाती है? तो राजस्थान नहर सतलज नदी का पानी यहाँ पर लाती है। जो घाघरा है वो हनुमानगढ़ और गंगानगर में बहती है, हनुमानगढ़ और गंगानगर में, ठीक है। हनुमानगढ़ जिले में घाघरा नदी प्रवेश करती है और शिवालिक की पहाड़ियों से निकलती है। शिवालिक की पहाड़ियाँ हिमाचल प्रदेश से निकलती है ये, और हनुमानगढ़ में, हनुमानगढ़ जंक्शन, जब घाघरा नदी में पानी ज़्यादा आता है तो घग्गर नदी है ये, घाघरा घग्गर नदी में पानी ज़्यादा आता है तो हनुमानगढ़ जंक्शन डूब जाता है, ये भी आपको याद रखना है। अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को जरूर दबाएं।